आज मेरे पास ये जो फोन है इसमें Snapdragon eight gen two chipset है, सिक्सटी लाख प्लस अंतुतु स्कोर आया है और ये फोन आपको मिलेगा सिर्फ थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज के आसपास में। पिछले कुछ दिनों से इसको मैं यूज कर रहा हूँ। आज इस वीडियो में इसका रिव्यू शेयर करूंगा, वो भी लॉन्च से पहले। इसका जो नाम है iQoo Neo nine, Chinese variant मेरे पास है। As it is same phone twenty two February को इंडिया में लॉन्च होगा iQoo Neo nine Pro। तो iQoo Neo nine Pro का लॉन्च से पहले अच्छी बात बुरी बात सब कुछ आपको पता चल जाएगा। ऐसे भी इसका जो हाईलाइटेड स्पेसिफिकेशन है इसमें Snapdragon eight gen two chipset है, six point seven eight inch L T P O AMOLED display है, fifty megapixel Sony I M X nine twenty camera है, five thousand one hundred sixty M H की बैटरी है और एक सौ बीस वाट की एडेप्टर के साथ ये फोन आता है। और मेरे पास है twelve G B two fifty six G B variant. जब इस फोन को आप अनबॉक्स करके पहली बार इसकी डिजाइन की तरफ देखोगे आप प्यार में पड़ जाओगे, क्योंकि दोस्तों ये फोन पीछे की तरफ लेदर बैक के साथ आता है जिसमें डुअल टोन कलर की फिनिशिंग है और हाथ में जब लोगे एक प्रीमियम फील देता है। मिडिल से एक टीचिंग है दोस्तों जो इसके डिजाइन को और भी खूबसूरत कर देता है। अगर आपका हाथ मेरे से भी छोटा है तो इस फोन को आप आराम से यूज कर सकते हो। बाकी इसका जो फ्रेम है ना वो पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है और ये बॉक्स स्टाइल में आता है और इसका वेट बहुत ज्यादा हल्का है। five thousand one hundred sixty M H battery होने के बावजूद भी ये फोन सिर्फ एक सौ नवासी ग्राम का आता है। इसका बिल्ड क्वालिटी भी सॉलिड रखा है, बैक पैनल पीछे से दबता नहीं है और ये फोन हाथों से स्लिप भी नहीं करता है। वेल इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है जो हर बार एक्यूरेट और फास्ट काम करता है और इसमें I R blaster भी है। इस फोन को आप एज ए रिमोट की तरह यूज कर सकते हो। वेल इसका डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी सबको पसंद आएगा। बाकी इसका डिस्प्ले का साइज भी बड़ा रखा है और बड़ा डिस्प्ले में बहुत सारे फायदा जो रहता है। सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच एक L T P O AMOLED display है दोस्तों और डिस्प्ले का बेजल और चेन भी देख लीजिए बहुत ज्यादा छोटा रखा है और इसमें आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा भी ले सकते हो। वन फोर्टी फोर आवर्स का रिफ्रेश रेट है, जब आप यूज करोगे स्मूथनेस बराबर फील होता है और ब्राइटनेस भी अच्छा रखा है दोस्तों। इंडोर पर आउटडोर पर आप आराम से इसको आप यूज कर सकते हो। अच्छी बात तो है आप यूट्यूब पर फोर के में एच डी आर कंटेंट देख सकते हो, फोर के वीडियो अटकता नहीं है, स्मूथली प्ले हो रहा है दोस्तों। और यहाँ पर आप एच डी आर कंटेंट जब देखोगे ना, देखने का जो मजा है वो नेक्स्ट लेवल हो जाता है, क्योंकि इसमें जो कलर कॉन्ट्रास्ट डिटेलिंग आता है वो बहुत ही प्यारा सा लगता है दोस्तों। बाकी इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर भी मिलता है, तो इंटरटेनमेंट का मजा है इस फोन में आप भरपूर ले सकते हो। लेकिन इसके डिस्प्ले में मुझे एक छोटी सी प्रॉब्लम देखने को मिला है दोस्तों, थोड़ी सी फ्लिकरिंग करता है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है। यार कोई भी फोन हो उसमें नेटवर्क कनेक्टिविटी अच्छा होना चाहिए। इसमें फाइव जी नेटवर्क अच्छा मिलता है दोस्तों, फाइव जी का स्पीड टकाटक मिल जाता है, सारे इंपॉर्टेंट फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट है। और अच्छी बात तो है इसमें जो माइक मिलता है वो नॉइस को अच्छी तरीके से कैंसिलिंग कर लेता है। बाकी इस फोन में तो आप एस डी कार्ड को यूज नहीं कर सकते हो और three point five M M audio jack भी नहीं मिलता है, लेकिन ये फोन ओ टी जी को सपोर्ट जो करता है। यार iQOO Neo series को माना जाता है मिड रेंज में परफॉर्मेंस किंग। इसमें तो फ्लैगशिप चिपसेट है, Snapdragon eight gen two chipset के साथ आता है, फोर नैनोमीटर पर बना हुआ है, twelve G B two fifty six G B variant है और इसका जो स्टोरेज टाइप है U F S four point zero.
और मेरे टेस्टिंग में इसका अंतुतु स्कोर सोलह लाख प्लस आया है। ये छोटी मोटी नंबर नहीं है दोस्तों। जब से फोन मेरे पास आया इसको मैंने हेवी में यूज करके देख लिया दोस्तों, ये फोन अटकता नहीं है दोस्तों, स्मूथली चल रहा है दोस्तों। मैंने मल्टीपल ऐप में भी काम करके देख लिया, इतना अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा मैंने सोचा नहीं था। बाकी अगर आप फोन से वीडियो एडिटिंग करते हो तो इस फोन में आप फोर के में वीडियो आराम से एडिटिंग कर सकते हो। इसका ऐप ओपनिंग स्पीड देख लीजिए, बहुत ज्यादा फास्ट है। टैप कर रहे हो तुरंत ओपन हो रहा है। ऐप ओपन ऐप क्लोज में जो एनिमेशन है ना वो मुझे बहुत ही प्यारा सा लगता है। बाकी इसमें आप B G M I जैसा गेम हाल फिलहाल में आप सिक्सटी एफ पी एस में खेल पाओगे, लेकिन अपडेट वगैरह जरूर आएगा जिसमें आप नाइंटी एफ पी एस में गेम खेल सकते हो। दोस्तों सिक्सटी एफ पी एस में मैंने हाई ग्राफिक सेटिंग में खेल के देख लिया दोस्तों, ग्राफिक इसमें तगड़ा आता है क्योंकि इसका जो डिस्प्ले है ना वो बहुत ज्यादा अच्छा है। बाकी इसमें एक सौ चौवालीस हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। गेम खेलने के दौरान ये जो रिफ्रेश रेट है वो बहुत ही काम में आता है। जायरो भी इसका स्मूथ है और इसमें मॉन्स्टर मोड भी मिल जाता है। ऑन करने के बाद गेमिंग परफॉर्मेंस थोड़ा सा बूस्ट हो जाता है। हाई ग्राफिक सेटिंग में, लो ग्राफिक सेटिंग में आप घंटे तक गेम खेलो, ये फोन हीट नहीं होता है। मैंने सी पी यू थ्रॉटलिंग को रन करके देख लिया दोस्तों, ग्राफ जो है वो पूरी की पूरी ग्रीन है। अगर आप एक प्रो गेमर हो, आपका बजट फोर्टी थाउजेंड रुपीज के आसपास में है, तो iQoo Neo nine Pro या iQoo Neo nine आपके लिए सबसे अच्छा परफॉर्मेंस निकाल कर देगा। ऐसे भी इसका कैमरा भी बहुत ही अच्छा है। पिछले साल से इस साल में कैमरा में बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट किया है, क्योंकि इसका जो प्राइमरी सेंसर है फिफ्टी मेगापिक्सल, जिसमें Sony I M X nine twenty sensor मिल जाता है और एट मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड सेंसर है। और इसका जो सेल्फी कैमरा है सोलह मेगापिक्सल। कुछ फ्लावर का फोटो मैंने क्लिक किया, आप देख सकते हो इसमें डिटेलिंग कितना अच्छा आ रहा है। डिटेलिंग के साथ साथ कलर भी आपको एक्यूरेट देखने को मिलेगा। हाँ, थोड़ा सा येलो कलर की टोन देखने को मिलता है क्योंकि चाइनीज वेरिएंट है। जब इंडिया में आएगा ये वाली दिक्कत तो आपको नहीं देखने को मिलेगा। ये छोड़कर आप ये देखो यार, स्किन टोन को ये फोन कितनी अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा है। डिटेलिंग मस्त आता है दोस्तों, ऐसा नहीं है लाइटिंग सिचुएशन के हिसाब से स्किन टोन का कलर को भी छेड़छाड़ करता है। बाकी पीछे की तरफ डायनामिक रेंज को भी अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। लेकिन जब आप प्रोटेक्ट मोड पे फोटो क्लिक करोगे ये ऑटोमेटिकली टू एक्स जूम हो जाता है और डी एस एल आर जैसा बुके इफेक्ट्स मिलता है फोटो में। लेकिन यहाँ पर एक दिक्कत मुझे देखने को मिला है दोस्तों, स्किन को जो है वो थोड़ा सा सॉफ्ट कर देता है। नॉर्मल मोड में डिटेलिंग बहुत ही अच्छा आता है स्किन के ऊपर, लेकिन प्रोटेक्ट मोड में स्किन को थोड़ा सा सॉफ्ट कर देता है। बाकी इसका जो सोलह मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा है वो भी शानदार फोटो क्लिक कर लेता है। हाँ, बैक कैमरा जैसा ज्यादा डिटेलिंग तो इसमें नहीं मिलेगा, लेकिन सोलह मेगापिक्सल के हिसाब से इसमें ठीक ठाक पिक्चर क्वालिटी आता है। हर एक लाइटिंग सिचुएशन में अच्छा फोटो क्लिक करके देता है और फोटो के पीछे की तरफ जो डायनामिक रेंज है उसको भी अच्छी तरीके से फोन मैनेज कर लेता है। ये चीज मुझे सबसे अच्छा लगा है, इसकी बैक कैमरा से आप एट के में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो दोस्तों। इसमें वॉइस भी मिल जाता है, आप स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। ऑटो फोकस भी बहुत ज्यादा फास्ट है। अगर आप फोन से फोटोग्राफी करते हो, व्लॉगिंग करते हो, तो इसका जो कैमरा है आपके लिए परफेक्ट होगा।
हाँ दोस्तों, आप जानना चाहते हो इसका बैटरी बैकअप कैसा मिलता है। दोस्तों इसमें five thousand one hundred sixty M H की बैटरी है और उसको चार्ज करने के लिए इनबॉक्स आता है एक सौ बीस वाट की एडेप्टर। उसी से अगर आप चार्ज करोगे तो बीस मिनट में फोन फुल चार्ज हो जाता है। हाँ दोस्तों, चार्जिंग के दौरान ये फोन हल्का सा गर्म होता है क्योंकि फर्स्ट चार्ज जो होता है। बाकी दोस्तों इसका battery backup five G network में मुझे टकाटक मिल रहा है दोस्तों, क्योंकि स्क्रीन ऑन टाइम हाल फिलहाल में मुझे सिक्स आवर्स के आसपास में मिल रहा है। वेल अभी फाइनल कंक्लूजन की बात करते हैं, इस iQoo Neo nine Pro या iQoo Neo nine आप जो भी बता सकते हो, इसको खरीदना चाहिए कि नहीं जब इंडिया में लॉन्च होगा। दोस्तों मुझे लग रहा है इसका बेस वेरिएंट का प्राइस होगा थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज से लेकर फोर्टी थाउजेंड रुपीज के अंदर, और उसके हिसाब से देखा जाए तो ये बेस्ट गेमिंग फोन होगा दोस्तों इस प्राइस सेगमेंट में। उसी के साथ अच्छा कैमरा लेकर आएगा। अगर आप मेरी तरह ज्यादा मूवी या वीडियो देखते हो तो आपके लिए एक परफेक्ट डिस्प्ले प्रेजेंट करेगा जिसमें आप अच्छी तरीके से वीडियो देख सकते हो। और सबसे अच्छी बात दोस्तों, इस बार भी आपको बैटरी बैकअप में बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो मुझे लग रहा है दोस्तों ये फोन जब इंडिया में लॉन्च होगा आप जरूर इस फोन को खरीद सकते हो। यार सिर्फ आप लोगों के लिए मैं चाइना से इस फोन को खरीद के लेकर आया दोस्तों। चाइना से कोई भी फोन खरीदने के लिए बहुत ज्यादा खर्चा और बहुत मेहनत लगता है यार। यार लॉन्च से पहले भी आपको पता चल गया है iQoo Neo nine Pro कैसा होगा और इसको खरीदना चाहिए कि नहीं। तो मैंने तो आपके साथ सब कुछ शेयर किया, इस फोन की सारी अच्छी बात सारी बुरी बात। तो आप एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रह सकते हो ऐसे नया नया फोन का रिव्यू देखने के लिए। हो सके तो ये वीडियो आपके रिश्तेदार और दोस्त के साथ भी शेयर कर देना, उसका और मेरा दोनों का मदद होगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों।